नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi 4A.
पर Download Problem Solved कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको किसी तरह का प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है, डाउनलोड करते वक्त, या फिर आपका डाउनलोड काम नहीं कर रहा है, आप कोई पिक्चर्स डाउनलोड करना चाहते हैं आपके गूगल से, आप वो नहीं कर पा रहे, ठीक है, इस तरह का जो प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ रहा है उनको कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, आपको क्या-क्या सॉल्यूशन करना होगा, क्या-क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा और क्या चीज़ें आपको ध्यान पे रखना है डाउनलोड करते वक्त, तो वो सब चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपको भी डाउनलोडिंग में प्रॉब्लम है, वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कौन सा सॉल्यूशन करना है, क्या आपको करना है, ठीक है। तो आपका जो प्रॉब्लम है इस वीडियो के बाद फिक्स हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें करना क्या होगा, अगर डाउनलोडिंग पे प्रॉब्लम है तो एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए, ठीक है, नेटवर्क कनेक्टिविटी वगैरह चेक कीजिए, तो सब कुछ ठीक है, फिर भी डाउनलोड में प्रॉब्लम आ रहा है, रिस्टार्ट करने के बाद भी प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर, एक बार जो है दोस्तों अपना नेटवर्क को स्विच करके देखिए। आ, आपका जो भी नेटवर्क है उसमें जाइए, प्रीफर्ड नेटवर्क मोड पे जाके नेटवर्क को स्विच कीजिए, ठीक है, बिटवीन थ्री जी और फोर जी के बीच में। इससे क्या होगा, आपका नेटवर्क रिफ्रेश भी होगा। यदि आपके एरिया में अभी फोर जी अवेलेबल नहीं है, थ्री जी अवेलेबल है, तो वो भी आपको नेटवर्क मिल जाएगा, ठीक है। तो आप व्हाट्सअप कीजिए और अपने नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको जाना होगा यहाँ कनेक्शन एंड शेयरिंग पर, नीचे जाइए, आपको दिखेगा WiFi reset, mobile network and Bluetooth. उसमें जाके अपना सिम यहाँ पर सेलेक्ट करना है, एयरटेल या जियो। और उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके अपना फ़ोन पासवर्ड भर देना है और आपको ओके करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा। और इसके बाद आपको क्या करना है, नेटवर्क तो आपने फिक्स कर दिया। अभी दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके नीचे में जाए, ऐप्स को ओपन कीजिए, उसके बाद जाइए मैनेज ऐप पर, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसमें जाके आपको यहाँ पर डाउनलोड का जो मेन एक, डाउनलोड का जो मेन पॉइंट रहते हैं, ठीक है, ये आप उसको जाके एक बार फिक्स कीजिए। इसमें जाइएगा, क्लियर डेटा पर क्लिक कीजिए, क्लियर ऑल डेटा करके ओके कीजिए। क्लियर ऑल डेटा करने के बाद दोस्तों ऐप परमिशन पर जाए, परमिशन चेक कीजिए, यहाँ पे स्टोरेज परमिशन अलाउ ऑलरेडी है, अलाउ नहीं करना चाहिए, अलाउ नहीं करने से भी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजर्स पर जाइए, ये दोनों बटन को देखिए, ब्लू टिक है तो अच्छी बात है, नहीं है तो ऑन कर दीजिए, यदि है तो एक बार दोस्तों बंद करके ओके कीजिए।
उसके बाद दोबारा से ऑन करके ओके कीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है आपके इस डाउनलोड के अंदर पे, ठीक है, वो रिफ्रेश हो जाएगा। तो आपको वो करके देखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कर ले। बैक करने के बाद दोस्तों आप डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और उसके बाद चेक करके देखिए, ठीक है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है डाउनलोडिंग के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर पे। तो डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम कई तरीके का होते हैं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम क्रोम ब्राउज़र का होते हैं, ओपेरा का होते हैं। तो दोस्तों आपको किस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, तो आप वो भी हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों बीच का सॉल्यूशन मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है, ठीक है। अगर दोस्तों आपको डाउनलोडिंग में प्रॉब्लम आते हैं तो आप इस प्रकार से जो है फिक्स कर सकते हैं अपने प्रॉब्लम को। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप सॉफ्टवेयर को अपडेट करोगे, ठीक है, तो वो आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर अपडेट करने से आपका जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह रहते हैं वो फिक्स हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों कम्प्लीटली प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए, ठीक है, आप बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं। बैकअप एंड रीसेट पर जाके इरेज कर दीजिए ऑल डेटा, ठीक है, फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए और उसके बाद भी आपका डाउनलोडिंग प्रॉब्लम कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतने ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू है तो दोस्तों आप हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं। Thanks for watching.